नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ राजस्थानी पापड़ की सब्जी। अब देखो, उड़द दाल के पापड़ हम सभी के घर पे होते हैं, दाल चावल के साइड में सेक लेते हैं, कभी फ्राई कर लेते हैं, पर आज इसकी हम सब्जी बनाएंगे जो रोटी या फिर खिचड़ी या फिर चावल के साथ बहुत बढ़िया लगती है। गैस को ऑन करके आपको उड़द दाल वाले पापड़ ले लेने हैं। ये मैंने स्पाइसी यानी तीखे वाले पापड़ लिए, आप जो आपके घर पर हो उड़द दाल के फीके या तीखे वो आप ले सकते हैं। इसे आपको डायरेक्ट गैस पर अच्छे से सेकना है चिमटे की मदद से। तो देखो, मैंने यहाँ पर लगभग ले लिए हैं ये उड़द दाल के तीखे वाले पापड़ पाँच से छः। तो बस इस तरह से हमें अच्छे से सेक लेना है। उसके बाद गैस को ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो चौथाई चम्मच राई, चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और इसी के साथ ना दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज और दो बारीक कटे हरी मिर्ची। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से भूनना है। प्याज को ज़्यादा जलाना नहीं है, बस इसका कच्चापन दूर हो जाए। लगभग इसे दो मिनट तक अच्छे से भूनें। और साथ ही साथ ना मैंने आधी चम्मच जितनी अदरक लहसुन की पेस्ट भी डाल दी है और इसे भी हम अच्छे से भूनेंगे ताकि प्याज के साथ साथ ये भी भुन जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग दो मिनट हो गए हैं, प्याज हल्का सा गुलाबी हो गया है, इसका कच्चापन भी दूर हो गया है। तो नमक स्वाद के अनुसार आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। प्याज के अंदर मसालों को हमें लगभग एक मिनट के लिए भूनना है अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो टमाटर को काट कर मिक्सर में डालकर पीस लिया था, यानी कि टमाटर की प्यूरी डाल देनी है। और बस इसे और अच्छे से मिलाते हुए लगभग आपको एक से दो मिनट तक ऐसे ही भूनना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप दही। ये घर की जमाई हुई दही है, ताज़ी वाली। आप चाहे तो मार्केट की भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस दही डालने के बाद ना ध्यान यही रखना है कि इसे लगातार चलाते जाए। अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लगातार नहीं चलाते हैं ना तो दही फटने के चांसेस होते हैं, इसलिए अच्छे से इसे एक से दो मिनट तक चलाएं। और इसके अंदर आपको डाल देना है एक कप भरकर पानी और इसमें उबाल आ जाना पानी डालने के बाद, उसके बाद ही हम इसके अंदर डालेंगे ये पापड़ सिके हुए। तो बस पापड़ों को इस तरह से तोड़कर डाल देना है। ज़्यादा इसे चूरा मत करना, बड़े-बड़े ही टुकड़े रखना, क्योंकि पापड़ की सब्जी है तो पापड़ तो दिखने चाहिए ना। बस इसे अच्छे से मिला लीजिए और इसे लगभग चार से पाँच मिनट के लिए आपको पकाना है। तो बस बीच-बीच में चलाते रहना और इसे पकाते रहना। तो यहाँ पर लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया सी राजस्थानी पापड़ की सब्ज़ी बनकर तैयार है। बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दे और इसे अच्छे से मिला ले। सच बता रही हूँ, ये इतनी टेस्टी लगती है ना, आपको दिखने में भले थोड़ा सा ऐसा लग रहा हो कि कैसी ही लगेगी पापड़ की सब्ज़ी, पर आप इसे एक बार तो अपने घर पर ज़रूर बनाएं। अब आप चाहे इसे ऐसे ही खाएं या फिर रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ या फिर चावल या खिचड़ी के साथ। मैं तो जब भी ये सब्ज़ी बनाती हूँ हमेशा ये जो हरी मूंग दाल की खिचड़ी बनाती हूँ ना, उसके साथ ही लेती हूँ। ये बहुत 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 ही टेस्टी लगता है। और देखो सिंपल मसालों से बनाई गई है तो आप इसे जब भी मन चाहे ना बना सकते हैं। कुछ मज़ेदार है, कुछ टेस्टी है तो ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.